ज्वाला मुखी में आजकर जगा जगा रैपिड टेस्ट की जा रही है महीं ज्वाला मुखी में बाहरी स्थानिय वर श्रधालू को भी कोविड जांच प्रक्रिया से गुजरना पड़ रहा है जसके लिए स्वास्ते विभाग ज्वाला मुखी की टीम डॉक्टर अमित की देखरेग में कोविड टेस्ट कर रही है आज मकर सक्रांधी के उपलक्षे पर श्रधालू बाहरी राज्य से भी यहां पधार रही है उन सभी की टेस्टिंग की जा रही है सरकारी गाइडलाइन के अनुसायर जो व्यक्ती या श्रधालू के रिपोर्ट नेगेटिव आ रही है उसे मंदर में दर्शनों वह अन्य जगा घूमने की अनुमती दीश रही है और जो कोई पॉजिटिव आ रहा है उसे आईसुलेशन में रहने की सला दीश रही है है डॉक्टर अमित ने बताया कि सरकार प्रिश्यासन के देशा निर्दैशों के अनुसायर जो वाला मुखी पहुंचने वाले इश्रधानों बहारी लोगों वत स्थानिय का कोविड रैपिट टेस्ट किया जा रहा है और तुरंत रुपोट बना कर बताई जा रही है आज दुपहर तक 35 लोगों के टेस्ट किये गए जिनमें चार लोग पॉजिटिव पाई गई है जुन में तीन पंजाब वो एक मनाली का रहने वाला है केवल नेगिटिव रिपोर्ट वानु को ही दर्शनों वो अन्य स्थानों में घूमने की अनुमती है देखिए जी SDM के द्वारा निकदेश हैं और हिमाश्र गवर्मेंट के की मंदरों में जो है प्रोविट टेस्क ज़्रूरी है और जिन्होंट ने मास्क नहीं पाना है उनका तो बहुत जरूरी है टेस्क्रववाना और जो पॉस्टिव रथे हैं यहां पर उनको हम मंदर में जाने की अनेयमन्ती नहीं दे रहे हैं बाकि जो negative हैं मंदर में दश्ण कर सकते हैं और यहाँ पे फैल्स डिपार्टमेंट से मैं डॉक्टर अमित आर्वीएच के एमो आयूश यहाँ पे अपने स्टाफ के साथ टेस्टिंग कर रहे हैं यहाँ और जो भी नेग्टिव निकल रहा है उसको मंदर में जाने की अनुमति दे रहे हैं आज कितने टेस्ट हुए और कितने पोस्टिव कितने रहे हैं आज अभी तक 35 टेस्ट हो चुके हैं जिन में से 4 पोस्टिव आए हैं जो की 3 पंजाब से हैं एक मुनाली से हैं अबाकि अभी चल रहा है प्रोसेस हिमाचल के सबसे बड़ी ओटो डिलर्शिप गोईल मूटर्स में नौकरी करने का सुनेहरा अफसर हिमाचल के सबसे बड़ी ओटो डिलर्शिप गोईल मूटर्स में नौकरी करने का सुनेहरा अफसर सोलन शिमला, सिर्मा और और की नौर में चाहिए सेल्स एक्जिक्यूटिव, सर्विस एक्जिक्यूटिव, फेल्ड एक्जिक्यूटिव, मूटर मग्यानिक और ड्राइवर, शांदार करियर समभावना है वह इंडस्ट्री में बेहतरिन सैलरी पैकेज तो आज ही कॉल करे, 9418035372 पर और इमेल से भेजे अपना बायो डाटा, hr-goingmotor.com पर